कहां? कहां जा रहा है ओबिन हुएस? खुजान चाहा तो मैं मिंबर पर जाके आज खुद्बा पढ़ूंगा किस मुनाजबत से? मैं अमीर इबन जाद की हकुमत का नाइब हूँ अमीर इबन जाद खुद्रे की कौन सी जहनम में चले गए हैं कि आपको अपनी हकुमत का नाइब बना दिया है उन्होंने? इस्तखफार करो अमीर ना तो मैं अमर साद हूँ और ना ही ये लोग जो खड़े हैं आरत हैं आमिर इबन मसूद हंगामा मत करो बैठ जाओ ये दो अफराद जो तुम देख रहे हो कासिद खलीफा इबन जियाद हैं उनकी जानिव से कूफे के मुमनें के लिए पैगाम लाए हैं खुदा की पना? क्या आप लोगों ने सुना? इबन जियाद अपने आपको खलीफा कहलवा चुका है और यकिनान उसका पैगाम भी यही होगा के कूफे वाले उसकी बैद कर लें कुछ तो शर्म करो कूफे वालो खुदा के घर का मिम्बर क्या इसकदर लावारिस हो गया है? के हर नाहल और कम हैस्य श्थ श्थ उस पर बैठ जाए तुम्हारा मिम्बर और महरा आपसे क्या वास्ता? एबत्तमीज हरब अपने मूँ से ज्यादा बड़ी बात कर रहे हो क्या तुम्हारा सर जिस्म पर भारी हो गया है? खलीफा मरा है मगर उमवी हुकूमत नहीं मरी है उमवियों के पास धंके लोगों की कमी नहीं है तुम क्या समझते हो क्या तुम्हारे जैसे लोग जो आल जुबैर के किराए के पले हुए है वो लोग आल उमविया के खिलाफ सर उठा सकते है जाओ अपनी जगा पर बैल चाओ आमिर फितना बर्पा मत करो ए, कूफा के लोगो ए, कूफा के रहने वालो ये जान लो कि बश्रा वालों ने इबन ज्याद की बैद कर लिया बश्रा वालों ने विहत्रीं काम किया कलीफ अगिन नाइब को द्यानतदार और दिन के इहकाम से वाकिफ होना चाहिए मैं एक शक्की इंसान हूँ बिन हुरैस तीन और चार रकत में शक हो जाए तो क्या करना चाहिए शक्की इंसान तो इंसान नहीं होता तुम्हारी नमाज पर अफसोस है आमिर जबके तुम नमाज में हर चीज और हर किसी के बारे में सोस सकते हो सिवाए खुदा के खलीफा के अमीर को मैशत और अमन अमान की फिक्र करनी चाहिए समझे ये शक्यात नमाज मुब्तलात वुजू ये अहकाम नजासत और महरमात और मुताहरात के मसाइल उन उलमा से पूछने चाहिए जिन्होंने दीनी दुरूस पढ़े हूँ ये उलमा अमीर की दस्तरस में होते हैं और लोगों की दीनी मुश्क्राब भी हल हो जाएंगी मन्जूर बिल फर्ज मैं एक बड़े घराने का वारिस हूँ खुदा जानता है कि ना मैं सुस्ती करता हूँ और ना बेखेरत हूँ दिन रात अपना खुन पसीना एक कर देता हूँ मगर अपने घराने का पेट नहीं बार सकता जबके मैं ऐसे मुसल्मानों को देखता हूँ जिनके घर के कुटे बिली भी मेरे घर के बच्चों से ज्यादा सेर होते हैं आप जो के लोगों की मैशत की फिक्र में हैं ये बताईए के मैं क्या करूँ जबके ना तुम मैं हराम कर सकता हूँ ना चोरी कर सकता हूँ जाओ मजाओ तुम जिन्दा ही क्यों हो जब अपने घराने का इज़त से पेट धग भी नहीं भर सकते किसने कहा था कि घराना इतना बढ़ा लो कि उनका पेट भी न भर सको इस मंतक के तहट आप मेंसे अक्सा लोगों को मर जाना चाहिए क्योंके आप तंगदस्थ हैं जहां तक हम जानते हैं खलीफा और उसके कारिंदों को सुन्नत रसूल पर चलने वाला होना चाहिए ताकि वो मगभ्रूब का हक जालिम से च्छीन कर ले शाबाश आमेर शाबाश खलीफा और उसके कारिंदों को आदिल होना चाहिए ताकि ना ही कोई मुसल्मान زیادہ खाने से मरे और ना ही कोई मुसल्मान कम खाने की वज़ा से तुम तो आल जुबेर के तरफदार हो छूटे कहीं के आल एली के जुम्ले लोगों को क्यू शुना रहे हो सुन रहे हो लोगो इस से जच्छारी और चला की क्या होगी ये बातें आली के दौर की थी जो खत्म हो गई आल जुबैर के मोटे खूसट खलिफा को इन बातों से क्या मैं इसकदर गैरत और मर्दानगी रखता हूँ कि अपनी हकूमत और इक्तदार के हुसूल के लिए शरीयत और दीन की बातों का सहरा लेकर लोगों से कोई ऐसा वादा ना कर लूँ जो पूरा ही ना कर सको रुदा के घर के मिंबर को नजिस मत करो मलाओन नीचे उतरो यजीब को मर गया मगर उसके कुटे अब भी लोगों की जान नहीं छोड़ रहे कुफियों को मवी खलीफा नहीं चाहिए खलीफा जुबैरी चाहिए अब्दल्ला जुबैर खलीफा आमिर अब्न मसूत अमीर अब्दला जुबैर खलीफो आवरे अब्न मसूत मीर इस व्राफार के सामको उसा बहुत जलतनी मोग बंदाएगा फुषे वाले पक्तसीद लोग हैं आज एक फूफे से अम्दों मार खत्त हो जाएगा कुम नमक खरामों का हक बनता है कि कुम लोगों कर बला कर पुड़े उन्हें तो आल अबयात कर है रचारत को रही है कि हामिन नाम उट रखियां यूमिन के बनता है doc शाओ तो यूमिन कर पाओ यूड़े है मुझा है अवाएब आवाएब खुड़ा है अराक अरब के हालात पुरा शूब है हमेशा की तरह कुफा में फिर्गावारियत और मुक्तरिब गुरों का मैदान जंग बन गिया है अब मेरा ख्यार है के जल्द जल्द इन लावारिस भेलों की फिक्र कीजिए और आज ही कुफा के अमीर के तायून पर गोर कर लीजे जिस कदर ये मौसू पुराना होता जाएगा अतना ही कुफा पर तसल्द बाना मुश्किल होता जाएगा मसला कुफा हम सब का मसला है हमारे ख्यार से वो वाहिद आदमी वो वाहिद आदमी जो कुफे के मौामलात को बासानी समाल सकता है वो है अबु इसाख जो हिराक को भी अच्छी तरह से जानता है और कुफे की तक्रीबन पूरी अक्सरियत का महबूब है और कुछ उदार भी है जो हमारे सर पर है हाहाहाहाहाहाह इस हुसन इंतखाब पर खुदा की कस्म आपने बहतरीन इंतखाब किया है कुफियों की अक्सरियत अबु इसाख को बहुत चाहते हैं खास तोर पर तववाबीन जो के बेशक इनके हमावाज है बहुत बहुत मुबारक औ मुखतार बेशक आप कूफा के अमीर होने के लाइक है बहुत खूब अबु इसाख वादा वफा कर दिया हमने हर्चन के आप मक्य में हमारे लिए अमन के परवाने थे मगर क्या करूँ क्या करूँ के इराक तुमारी दरियात और तद्बीर का मौताज है जल्दी करो अबु इसाख कुफा तुमारी इंतिसार में नहीं नहीं गुजारे शेकर मुझे माफ रखे क्यों मुक्ताब मैं जन्ग यू हूँ सियासदान नहीं जैसा कि आपने फरमाए कि कुफा कोई समझदार हूँ सियासदान अमेर की जरूरत है तागे समझदारी और हुशारी से कुफियों पर काम्याब हो सके मैं खुछ जानता हूँ कि मेरे पास ऐसा कोई होने नहीं तो मैं इनकिसारी दिखा रहे हो मुक्तार इनकिसारी से काम ले रहे हो कि तुम्हें याद नहीं कि तुम्हारी हमसे बैद करने की शर्टी राग क्यों कुम्मत थी वो शर्ट सिफ एक सवार्या निशान था आपको पहचानने के लिए मैं ये जानना चाहता था कि आपकी नजर में मुक्तार की क्या गद्रो क्यमत है बस इतना ही मेरी हुकुमत का तक्त गोड़े की जीन है और मेरी राया तलवार मैं फौजी लिबास में बड़ा हुआ हूँ और मेरी जबान एक जंजु सिबाही की दो टोक और सक्ष जबान है हुकुमत करने के लिए इतना नर्म, मीठी और रंग बरंगी जबान चाहिए ये वो सबग है जो मैंने खुद आप से सीखा है तो पिर बहतर यही होगा कि मैं मक्का में आपके हुजूर में ही रहूँ बात खुब मुक्तार नहीं अब कान है जो कुफे की हुगमत के ने मुनासिब होगा हाँ जाहरान कुफे वालों ने इस खत्मे एक सखस का इंतिखाब कि यह बहतर है कि खरीफा उनकी राय को मिदेगा किसका इंतिखाब किया है आमिर इबन मसूद का हाँ, आमिर इबन मसूद एक दीनदार और खेरखा इंसान है मगर, मगर सिर दीनदार खेरखा है क्या वो कुफे जैसे शहर से निमर सकता है हाँ मुझे बईद लगता है कुछ हरसे उसे मौलत दे दीजिए कि वाली एकुफा बन जाए अगर वो लाइक और समझदार निकला तो बहुत कुप नहुआ तो एक जिम्मेदार इंसान को कुफे की हुकुमत के लिए चुन लीजिएगा जनाब खलीफा कुफियों की राए पर एतिमाद करना कुफा के लोगों को आले जुबैर का जाने वाला बना देगा अच्छी राए है अगरचे हमें हमें लगता है के मुक्तार कुफे की हुकुमत के लिए सबसी उगला है है फे के उसने मना कर दिया है फे मुक्तार के फैसले की पीछे कोई फितना चुपा हुआ है कैसा फितना ये तो अब तक मुझे भी नहीं पता मगर मुझे यकीन है कि वो उच्छ खलत दी रादे रखता है क्या वाक़ी आप उसे कुफा की हुकुमत देना चाहते थे मैंने तो दे दी थी मलूम ने कुबूल नहीं की ताचुब है तो फिर हम क्यों पागल बन रहे हैं क्या मतलब है क्या हमें पता नहीं चलना चाहिए कि मुक्तार ने हुकुमत दी गूफा को क्यों कुबूल नहीं किया मुझे पता है तो बताओ क्यों कुबूल नहीं की पहले मुझे बताईए कि क्या इरादा था फिर मैं बताओंगा कि उसने क्यों कुबूल नहीं की मेरा तो कोई ऐसा इरादा नहीं था इस तरह तो मुझे भी कोई इल्म गैब नहीं है जनाब अमीर कि मुगतार ने हकूमत कूफा को क्यों कुबूल नहीं किया और वाग़ी कैसे जान सकता हूँ मैं हम तो पिर किस काम के हो तुम अगर मुझसे इतनी बाते चुपाएंगे तो मैं भी किसी काम का नहीं आप फौरण हुकम दे सकते हैं कि मुझे फारिक कर दिया जाए और मुसल्मानों की बैतलमान को मुझ जैसे शक्त पर हराम ना करें जो किसी भी काम का नहीं तुम ऐसा क्यूं सोचते हो कि मैं तुम से कुछ चुपा रहा हूँ क्योंकि रोज रोशन की तरह वाज़ है हुकूमत एक कुफा के लिए मुक्तार को चुनना हर्गिस सोचा समग्ला और मागूल फैसला न था न है आप तो जानते हैं कि अगर मुक्तार कुफा पहुंच गया तो नाउज बिल्ला खोदा भी उसे नहीं लोग सकेगा तो फिर आप उसे किस तरह कुफा भीश सकते हैं सिवाए इसके कि आप उसे थोका देने के लिए भीजना चाहते थे या फिर मक्का और कुफा कि राह में उसका किस्था तवाम करना चाहते हैं जब बच्छ़ास से ज़्यादा बड़ा हो जाए तो इसकी मा को शदीद परिशानी हो जाती है अभी बहुत वक्त लगेगा तुम्हे एक समझधार सियास्तदान बनने में यहां तो सिर्फ मैं और आप हैं और इसके इलावा खुदा भी वाक्यान तुम किसी काम के नहीं हो बिन सहाल एक राज जब जब जबान पर जारी हो गया तो वो राज नहीं रहता हर फ्यांब हो जाता है पहल जाता है पहल जाता है अज के बाद जो आ जाए जबान पर कोई राज बंद रखना लबेबत साथ रखो राज को राज दियान रखना के नहो जाए सुखन साथ वरना होगा काफस उमर का तेरी दर्बाज मुर्ग जां तेरी निकल कर करे उससे परवास ये जो आपने फर्माया क्या ये फिर था? नहीं दम के थी मैंने रदीव काफ़े के साथ दी है ताके मर के भी न भूल सको अब बताओ कि मुखतार मैं कूफे की आमीरी क्यों कर कुबूल नहीं की? मुखतार को मेरे अरादे का पता नहीं था लिहासा बक्वास मत करना हाँ मुझे लगता है कि जब तक मुखतार के लगीब की शकर में सुलिमान इबन सुर्द एक खुजाई है मुखतार कुफा नहीं रहे गा वो तावाबिन का अंजाम देखना चाता है लहादा तामूल से काम ले रहा है जब तक सुलिमान इबन सुर्द और उसके साथी कूफा में है आपको फिकर करने की कोई जूरत नहीं जो इरादे मुगतार के हैं उनकी राह में सुलिमान सबसे बड़ी रुकावट है जहे नसीब हबीब अबने मजाहिर के जहे नसीब मुस्लिम अबने उसजा के जहे नसीब उन लोगों के जिनों ने अपने आप को इश्क के काफले से मिला दिया और वाए हो हमारे हाल पर के जो नफसे मारा के हातों जलील हो गए हमने वो काम किया है के अब क्यामत तक और अले अली कुफा से बेजार ही रहेंगे मेरी मदद कीजिए के हम अपनी खोई हुई इसद दोबारा पाले अगर्चे मैं जानता हूँ के समंदर में बह जाने वाला पानी कभी वापस नहीं आता मेरी मदद कीजिए के हम इस श्रमिन दगी के दाख से दामन को पाग कर ले होसला पैदा करो के फिर से जिन्दा हो जाए मैंने सुना है कि बास कूफियों ने आल जुबैर के लिए बैद तलब की है मैं जो के तवाब हूँ खुन हुसैन का इंतकाम लेना चाहता हूँ जहां तक आल जुबैर मेरी रुकावट नहीं बनेंगे मुझे भी उन से कोई सरुकाल नहीं आज मेरा जिहाद है किसास किसास है कातलान हुसैन और आर्जू है राह हुसैन में मर जाना तुम बिल्कुल ठीक ड़र रहे हो क्यान यहाँ तो एक इस्तेमाई खुदकुशी की बूँ आ रही है यहाँ अपने आपको जलाने वाली है दुश्मन को जलाने वाली नहीं वाकिन मुक्तार की सक्सरूरत है कभी कबार अबु इस्हाक और उसके इनकामों पे शदीद खुसा आता है मुझे इसक्दर के मेरे दिल करता है अपना सर दिवार से टक्रा दूँ नजाने के सुमीद पे मक्के में रुका हुआ है यह हमारे खौबों के पूरा होने के लिए बेतरीन वक्त था सब इसकाम लोक्यान जिस मुख्दार को मैं जानता हूँ वो किसी बेकाल बंजर जमीन तर कभी कदम नहीं रखता बेतर है तवादेन के अंजान तक मुख्दार मक्का ही में रहे क्यों बिन कामिल? क्योंके वो सुलिमान के सामने नहीं आना चाथ तुमने सुना नहीं सुलिमान को हकूमे से कोई सारुकार नहीं है मुख्दार इस रविश के सक खिलाफ है यजीद मलूँ जो वाके कर्बला का असल मसब्द था वासल जहन्नम हो गया बाद यजीद सितमगर अबन जियाद खवीज और उसके कारिंदे है इसकदर शक्ति उल्कल्ब कौम से जंग करूँ कि बफजल खुदा शहादत से हम किनार हो जाओँ जो भी मेरे हम अकीदा और हमदर्द है इस बेकार दुनिया से अपना दिल उखा ले और काफला गर्वला का मसाफिर हो जाए और शार अलसे जालसे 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 करत कर दो क्या सोच रहे हूँ जेमर मैं हैरान हूँ अमर खुदा के कान नामों जमाने की गर्दिश से हैरस अदा होकर रह गया हूँ आमिर की हवा की माने दाय हुई हुई ह्कुमत कितनी अजीब है न एक शफ्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष मुझे तो मुश्किल ही लगता है कि बनी उमय्य के पास कोई ऐसा लायक इंसान बचा हो जो मावियक हुकुमत को जिन्दा कर सकी मैं अपनी चांग के खौफ से बैद कर रहा हूँ तब आप एंके घुस्से से बचने के लिए मुझे मजबूरा नाले जुबहर की पना लेनी होगी कुफ से बाग क्यों नहीं जाते उमर चला जाओं कहा चला जाओं वही जह इबने जियाद गया है शाम तुम भूल गए किस तरह जूती जन्नते दिखाकर हमें इस्तिमाल किया यानि फिर से बेहोग कुफी करूँ ताकि यह राम जादा इबने जियाद मेरे सर पे सबान हो जाए हर किस नहीं अगर मुगतार मक्या में ना होता तो मैं खाने काबब में पना ले लेता मैं हाकिम नहीं हूँ लोगों की खित्मत का हमानदार हूँ आप लोगों ने बड़ी समझदारी का काम किया कि लोगों के साथ हम आवास हो गए और बैट का इरादा कर लिया लोग फिरका वारियत से ठक गए हैं मेरे ख्याल से तववाबेन भी गलिती पर है ये लोग कड़े मुर्दे उकाड रहे हैं मुर्दा भी अजब में और जिन्दा भी अजब में बहरहाल मैं कुफे वालों के काबिल एत्माद और खित्मत गुजार होने के नाते यही नसियत करता हूं कि तमाम मुसल्मान भाई चार की अख्यार करें यही बात खलीफा के हुक्म में हमें मिलती है खलीफा चाहते हैं कि मुसल्मान आपस में रहम दिली और नर्मी का गोशा रखें पुराने जख्मों पर लड़ना बंद करें और तमाम बुख्स और कीनों को बुला डालें क्या तवाबिम खलीफा की बैत नहीं करना चाहते क्या कहूं मुजू को पैचीदा बना रखा है उन्होंने जुमानी बाते करते हैं वो चाहते हैं कि खुदा भी मिल जाए और वसल जाना भी ना आले जुबेर का साथ देते हैं और ना ही मुखालफत करते हैं ये तो नहीं हो सकता अमीर या इस तरफ हो जाएं या उस तरफ हो जाएं जनाब खलीफा का क्या इरादा है आप लोगों की खिद्बत में अर्ज करूं कि खलीफा की बात एक दिलसोज बाप किसी है उमीद है कि ये फर्जन्दे खताकार गलत रास्ते से लोट आए और सीधे रास्ते पर चलने लगे और बाप के गम औ घुसे का बाइस ना बने अगर ये ना फर्मान बेटा सीधे रास्ते पर ना आए तो क्या बाप के सबर की भी एकाद होती है फिर नभी खुदा हज़रत नुम और उनके बेटे के हिकायत हो जाएगी जब सबर का पैमाना लप्रेस हो जाएगा तो बाप निजात पा जाएगा और बेटा हलाक हो जाएगा मुझे अमीर की बातों से ये समझ में आ रहा है कि जो भी आले जुबहिर की बैहत करेगा गोया वो उनकी कश्टी में सबान हो गया है वो तूफानों और तवाबिन की चोड़ से अमान में रहेगा ठीक कहाना मैंने अमीर कोई मज़ाग की बात नहीं है शिम्र मगर मुझे तुम लोगों से और ज्यादा तबको थी अगर तवाबिन के खौफ से आप लोग आले जुबहिर की बैट कर रही है तो बेतर है बैट ना करें और देर होने से पहले अपनी जान बचाएं और फरार हो जाएं शाम की तरफ वो बैट जो किसी तरह के डर, खौफ या बेदिली के साथ हो वो किसी गदर औ क्यमत के नहीं होती लेकिन अगर आप लोग आले जुबहिर परीमान ले आए हैं तो फिर बैट कीजिए ताके आपको बना मिल जाएं मैं अपनी बैट की अपने खून से जमारत देता हूं खुदा करे के ये बगवास नहों इस बैट के जरिए आले अमया से इजारे बैजारी करता हूं और आले जुबहिर से दोस्ती का मुश्ताख हूं ए तबाब भाईयों वाके कर्बला के बास सरगना मुस्बबीन ने इबन जुबैर के वालिय कूफा से बैट कर ली है वालिय कूफा ने अपनी तरफ से ये काम नहीं किया होगा यकीन वो अपने खरीफा की तरफ से इस गलत बैट पर मामूर किया गया था शिमर लईयन और उमर सादे खबीज की बैट कुबूल करने का मतलब है कि आल जुबैर ने अपने पिछले दावे सब वापस ले लिए यानि तबबीन से खुलन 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 दुश्मनी करना जो हुसें के खुलन का इंतिकाम लेने वाले है अगर यही तमाशे रहे कि हर चंद अरसे में कोई ताकत का भूका मुनहरिफ और लार्ची शक्त करा होकर दीन के नाम पर पत्तरीन और सबसे गी हुई हरकतों का मुर्तकिम हो जाए और जहां तक हो सकता है मुसल्मानों के माल और नामूस को लूटता रहे और एक मुसल्मान हुकुमरान इन सब बातों को नजर अंदास करके उसे पढ़ा दे दे तो ऐसे चो कोई मसला हर होने वाला नहीं है अबन ज्याद जो मशूर है बना में अबन मरजाना अश्किया में शकी तरीन शख्स और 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 ऑस्या और बहत्तर शोहदा करवला का पूनी दुश्मन और कापिल जो जूट और रियाकारी का खुदाशी नाफरमानी और हरामकारियों का एहल है उसका और उसके साथ्यों का नजिस वजूद भार पे लटकाया जाएगा ये कौन सी मस्करा में जमेफिल है ये कौन सी फजूल बाते पड़का सुना रहे हो मैं ठक गया हूँ चल्दी से इस तमाशे को खत्म करो मुफ्तार मैं कहता हूँ ये तमाशे बंद करो कैफे इंतकाम तो तब है जब तुम अपनी तलबार को खून से घुसल दोगे अपनी बक्वास को हमर जान का जहर मत पनाओ तुम खुद अच्छी तरह जानते हूँ कि मैं खून और खून रेजी का आशिक हूँ चाहे मरूं या मर जाओं मुफ्तार जान मुझे वो रोटी खिला के मानना जो बुलके रे की गंदुम से बकी हो या चाहे उसके कुछ भूसे टुकड़े ही मुझे दे दो के मुझा दो एए मुख्तार मुझे गोर से देखो मैं वो शकी हूँ जिसने उस नेक सिपसालार का फून अपने इन हादों से बहाया जिसका कोई यावर न था मुझे खोल दो वे पाने की देख में ठेक दो अलवदाए खाने कावा अलवदाए आसों के किला गाह अलवदाए अली की जाए पेटाईश शायद ये हमारा आखरी लिदार हो खाने कावा का तवाफ कबूल हो मुखतार आपका तवाफ ये कबूल हो भाई अरकन पूरे नहीं करोगे कूफा से हानी अबने जुबाए वडाई साहर क्या हाल है अबने जुबाए आपके दुआउं से अबू इसाथ आप क्यासे है साहर चल रही है हजार शुक्र है उसका जितनी देर तुम तवाफ में थी मैं तुम्हे देख रहा था तुम हरा तवाफ तो तवाफ विदा था कहां कह रादा है इंशाला इंसान की मौत हर वक्त इंसान के ताकुब में रहती है हानी शायद अभी सहने खावा से बाहर कदम रखे हैं और तो पर बैतर है के इंसान हर वक्त जाने के लिए तैयार रहे कब तक मक्का में बैठे है रहने का इरादा है मुक्तार बिल्कुल कुफ़े को भूली गए हो तो मैं अपने घरवालों से मिलना नहीं चाते खाना कावा के जवार में रहने के तौफ़े कहर किसी को मुयसर नहीं होती कुफ़े की क्या खबर है एदमे जुबा कुफ़े तो मत कहो जैसे कोई तोफ़ानी धरिया है सिर्फ मुक्तार की कमी ही यजीद की मौत के बाद अप कुफ़े को गहरत आही गई और उमवी कारिंदों को जलील और रुस्वा कर्ब के कुफ़े से बाहर निकाल दिया लोगों की आले जुबेर से बैच सिर्फ मसलिहत की तहते है उन लोगों ने मजबुरन आले जुबेर से रजममंदी का इसार किया है जहर है अंधों में काना राजा होता है अगर तुम कुफ़े में होती तो कमस्खम लोग आमेर इबने मसूत की तरफ न जाते अब यह भी धेर नहीं हुई है मुटार कुफ़ें को आले जुबेर पर शक है जनाब सुलिमान असूर टो तहर नहानी तो पर उनकी बright क्यों नहीं कि तुम लोगों ने सच तो यह है के बहुत से लोग सुलिमान के गिर्द है मगर सुलिमान बज़ाते खुद हुकुमत नहीं करना चाहता है हमने जितने भी जिद की उसने पुबूल नहीं किया रात दिन गिल्या करता रहता है सुलिमान और उसके साथी तवाबेन के नाम से मशुरूबे है उनका अकिदा यह है कि उनकी तवावस्वा कुबूल होगी जब यह शहीद होंगी कुफियों की राय मुक्तार के बारे में क्या है हानी किस हावाले से हर हावाले से जनना चाहता हूं कि मेरे बारे में क्या कहते है अच्छे च्छे बाते करते हैं हमने तो जो कुछ सुना है वो जंग मक्का में मुक्तार की शुचात और उसकी हरम काबा के दिफा में जाने सारी का ही सुना है लोगों की आले जुबेर के तरफ जानी की एक बहाना तराश दलिल तुम खुद हो मैं? और क्या? कुफियों का तुम्हारी तश्किस पर इमान है लोग कहते हैं अगर आले जुबेर अच्छी लोग न होतें तो मुक्तार उनके पास ना रुके रहता वागे हैं? तुम अपने आपको इतना कम के मत क्यों समझते हो अबुशाथ? कुफे वले तुम्हें अपना हिस्सा समझते ही तुम्हारा बैतुल्ला का दिफा करना इन लोगों के घुरूर का बाइस बन गया है तुम पर नास करने लगे हैं ये लिए तुवाबेन का क्या? क्या उनकी भी यही राय है? तुवाबेन को ना मुक्तार से सरुकार है और ना आले जुबेर से उनका सारा गम शहादत पाना है मैंने ऐसा कुछ नहीं सुना? मुक्तार हाँ तुम्हारी ख्याल से कि ये आले जुबेर कैसे लोग है? किस हवादर से? दीन, शरीयत, तरीकत और सलाइयत के हावाले से? क्या वाकई में दीन का दर्द है भी? या सिर्फ रियास्त के भूके हैं? फक्त खुदा ही अंदर के रास से वाकिफ है हमें क्या पता? मेरे और हज़ते खलीफा के लिए खाने, पीने और सूने से ज़्यादा मुकदम ये है कि शरीयत का पास रखें जनाब खलीफा चाहते हैं कि उनके भाई की बेवा हुक्म शरीयत के मताबक शादी कर ले गेरों और अजनबियों से नहीं वो चाहते हैं कि मैं जब तक जिन्दा हूँ, जुबैल की बहु बन कर रहूँ हुक्म सर आँखों पर मगर मुझल की मौत के बाद मैंने वो मन्नत मानी है जिससे मिराने का हमशरूत हो चुका है कैसी शर्त है बानू? शर्त किसास किस से? गातिल मुझल से मुझल का गातिल एक बतनसीब और बेतुकासा शामी आदमी था जिसे मुझल का गातिल वो अलमदार है जिसने मुझल को मैदान में जाने की जासती मुझल का मारा जाना हमारी हकूमत के लिए बुरा गदम है खाशिया तो उसे इस तरह भी मारा जा सकता है के उसका खूमत बनी जुबैर के सरना है तुम बज़िद हो के मुझल मारा जाए मैंने मन्नत मानी है जाफर एहद किया है खुद से मन्नत का अदा करना वाजिब है मेरा फैसला खून मुझल है प्रून मुझल है परवर्दिकारा तुझी से दिलित बिनान का बाइस से